मैं अभी हूँ मधुबनी जिला के बिस्पी प्रखंड अंतर्गत बलहा पंचायत में और बलहा पंचायत के एक मुखिया प्रत्याशी अभी हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद है, जिनका नाम है अरुण कुमार कुशवाहा। चलिए मैं सीधे इनसे बात करता हूं और जानने का कोशिश करता हूं कि किन विज़न को लेकर इस बार पंचायत चुनाव में ये मुखिया पद के लिए नामांकन कराए हैं। जी, सबसे पहले आपका स्वागत है हमारे channel B twenty four news पे।
जी नमस्कार।
तो आप बताएंगे कि आपके पंचायत में कितने गाँव हैं और कितने वार्ड हैं?
देखिए, हमारे पंचायत में एक तो बैंगरा, दूसरा बलहा और बलहा घाट और मोइन टोला जहूराबाद और बैंगरा टोला, पोखर टोला और रमुनिया और सबों गांव को मिलाकर के चौदह वार्ड बनाया गया है।
तो आप इस बार पंचायत चुनाव में किन मुद्दों को लेकर जो है सो जनता के बीच वोट मांगने के लिए जाते हैं?
देखिए, हमारा जो पंचायत है ना, बाढ़ और सुखाड़ से बुरी तरह प्रभावित होता है। ये जो अधवारा समूह का धौस नदी है, इसके ऊपर में बांध का नहीं होना। दूसरी समस्या कि हमारे तीन नंबर, चार नंबर और पाँच नंबर वार्ड में एक भी स्कूल नहीं है। तो एक कहावत है, पढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा इंडिया। और पढ़ाई लिखाई बहुत ज़रूरी है, क्योंकि शिक्षा जो होता है ना, सवाल को जन्म देता है। तो इसलिए हर एक व्यक्ति को शिक्षित होना बहुत ज़रूरी है।
पंचायत की जनता मुखिया पद के लिए चुनते हैं तो वो धौस नदी पे बांध बनाने में आप सक्षम हो पाएंगे?
देखिए, मेरा पहला ही मेरा पहला ही मुद्दा है कि यदि हम मुखिया चुनाव जीत करके आते हैं तो इस नदी के ऊपर में मनरेगा के तहत बांध मरम्मती का कार्य कराया जाएगा। और यदि जिन लोगों को ये लगता है कि आप मुखिया होकर के इस नदी के ऊपर में बांध निर्माण का बात कर रहे हैं, तो उनको हम बता दें कि आपके पास गूगल है, आप मनरेगा के तहत सर्च कर सकते हैं कि मनरेगा के तहत क्या-क्या काम आता है। तो मनरेगा के तहत आपको बाढ़ का काम हो या सुखाड़ का काम हो, लघु सिंचाई का काम हो या अनेक तरह का भवन निर्माण का काम हो या वृक्षारोपण का काम हो, यह सब काम मनरेगा के तहत आता है। और मनरेगा के तहत काम करवाने का दो फायदा है, एक तो पहले कि आपको काम होगा और दूसरा फायदा ये होगा कि डायरेक्ट मजदूर को अपने अकाउंट में पैसा जाएगा, जिसमें कोई बिचौलिया कहीं पे भी नहीं लगा हुआ होता है।
तो आप बताएंगे कि बलहा पंचायत में स्वास्थ्य और शिक्षा की क्या स्थिति है?
देखिए, अभी तो कहे हैं कि हमारा यहाँ पे लगभग तीन वार्ड है, हमारे गांव में तीन वार्ड है, चार नंबर, तीन नंबर और पाँच नंबर। यहाँ पे कहे ना, शिक्षा नाम का कोई चीज़ है ही नहीं, क्योंकि स्कूल ही नहीं है। और बात रहा बलहा में एक एक उप स्वास्थ्य केंद्र है जो बहुत ही जर्जर हालात में है, बहुत ही जर्जर हालात में है। ना वहाँ पे आपको एएनएम मिलेगी ना आस, मतलब ये वहाँ पे जो है कोई तरह का व्यवस्था ही उपलब्ध नहीं। वहाँ पे जाइएगा ना तो उसके अंदर में बकरी बांधा हुआ।
तो रोड सड़क नाला की क्या स्थिति है बलहा पंचायत में?
देखिए, रोड हो या सड़क हो या नाला हो, इस मामले में जो वर्तमान में जो पंद्रह साल से मुखिया है ना, इस मामले में पूरे फिसड्डी है, कहीं पे भी काम नहीं हुआ है। आप जाइएगा, एक बैंगरा पोखर है जो दलित महादलित बस्ती है, पंचायती राज 20 साल से लगभग लागू है, आज तक वहाँ पे एक सड़क का निर्माण नहीं हो सका। वहाँ के लोग आज भी इस इस क्या बोलते हैं विश्वास में है, इस आशा में है कि हमारे लिए कोई अच्छा नेता नहीं, समाज का बेटा चुन करके आवे जो हमारे लिए काम करे।
आपने अभी जिस जगह का नाम लिया है रोड नाला की स्थिति ठीक नहीं है, उसके अलावा और जगह की क्या स्थिति है इस पंचायत में?
देखिए, हमारे यहाँ जो वर्तमान में मुखिया जी है ना, एक आप देखिएगा यहाँ पे सात नंबर और आठ नंबर वार्ड है माठ टोला, जहाँ पे बाढ़ के दौरान आने जाने का कोई साधन ही नहीं है। और उस गांव के लोग इतना आक्रोशित हुए हैं कि मुखिया जी के खिलाफ एक बैनर बना करके टांग दिए हैं कि रोड नहीं तो वोट नहीं। तो हम एक गो बात कहेंगे, सभी लोगों को कहना चाहेंगे कि एक बार और हम अपना मैथिली में बाजै छी कि एक बेर हमरा पर विश्वास करियौ, चाहे बलहा पंचायत में पेशकार साहब के लऽ कऽ, पेशकार साहब के घर से लऽ कऽ बलहा घाट तक बांध के समस्या हुए, या बलहा घाट पुला से लऽ कऽ माठ टोला तक बांध के समस्या हुए, या श्मशान के समस्या हुए, या कब्रिस्तान के समस्या हुए, हमर पहला दायित्व बनतै कि हम एहिके ऊपर में काम करबै।
तो आपका समाज सेवा में क्या रोल रहा है?
देखिए, हम पहले बाहर रहते थे, 2013 से हम गांव में रह रहे हैं और बहुत सारे लोग चुनाव लड़ने के लिए बाहर से आते हैं। जब चुनावी त्यौहार आता है तो बहुत सारे लोग बाहर से आ जाएंगे और हम लड़ेंगे हम लड़ेंगे करते हैं, लेकिन वो समाज के बीच में नहीं रहते हैं। हम आठ साल से लगातार इसी समाज के बीच में हैं और हम पहली बार मुखिया के रूप में अपना नामांकन कराए हैं। मतलब कुछ आदमी घोषणा करते हैं कि हम यदि मुखिया बन करके आएंगे तो हम किसानों को पैसा दिलाएंगे, हम मतलब हम जीत करके आएंगे तो हम किसानों को पैसा दिलाएंगे। हम लगभग 300 किसान को मुफ्त आवेदन जो फसल क्षति है कर चुके हैं। आप पूरे पंचायत में पता कर सकते हैं, चाहे वो बैंगरा हो या बलहा घाट हो या हमारा मोहल्ला हो, हर जगह पे किसानों के लिए हम खड़े रहे।
जी, जब तक पद पे नहीं रहते हैं जब तक, तब तक जो है सो इसी तरह बहुत सारे उम्मीदवार जनता से बहुत सारे वादे करते हैं और जैसे ही जनता उसको मौका देती है तो सब सारे वादे को भूल जाते हैं। आप किस तरह का व्यवहार करेंगे जीतने के बाद जनता के साथ?
देखिए, हम फिर कह रहे हैं, अरुण कुमार कुशवाहा किसी पहचान का मोहताज नहीं है। हम भी इसी समाज से उभरे हैं। समाज हमें, हम मेरे साथ आए हैं ना, तो यदि बलहा पंचायत में कोई टोला यदि सबसे ज़्यादा तरक्की किया है तो हमारा टोला मोइन टोला किया है।
तो उसके सहभागी सहयोगी हम भी रहे हैं। जब डेवलप हुआ है ना तो उसके सहयोगी हम भी हुए हैं। एक बार हम फिर से कह रहे हैं, समाज में आप नेता नहीं, एक बेटा चुनिए जो आपके बीच रहे और हर काम को बारीकी से सोचे, देखे और करे।
तो आप हमारे VOH twenty four News channel के माध्यम से बलहा पंचायत के समस्त जनता को क्या मैसेज देना चाहेंगे?
एक ही बात कहना चाहेंगे कि जाति पाति भेदभाव भुला करके एक बार हमें सेवा का मौका दीजिए और देखिए हर उस क्षेत्र में काम होगा जहाँ पे काम नहीं हुआ हो, चाहे वह बांध का काम हो, श्मशान का काम हो, या पोल पे स्ट्रीट लाइट का काम हो, या सड़क बनाने का काम हो। आज तक जहाँ जहाँ पे काम नहीं हुआ है हर जगह पे काम होगा। और यही कहना चाहेंगे कि एक बार हमें मौका दीजिए और नेता नहीं बेटा चुनिए।
धन्यवाद। आप देख रहे थे VOH twenty four News का खास पंचायत चुनाव यात्रा। मैं अब्दुल कुद्दूस आपके साथ।